गति सौ शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन शुरू होगा पाँच सेकंड बाद। Ready, start. इस सप्ताह भारत ने कोविड टीकाकरण की राह पर एक महत्वपूर्ण मील स्तंभ पार कर लिया है। रविवार को दिन में बारह बजकर सोलह मिनट पर यहां कोविड वैक्सीन की दो सौ करोड़वीं डोज दी गई। भारत जैसे एक मध्यम आय वाले देश के लिए यह निश्चित रूप से एक बड़ी उपलब्धि है। हालांकि जैसा कि हर बड़ी उपलब्धि के साथ होता है, इसके कुछ अच्छे पहलू रेखांकित किए जा सकते हैं तो इसमें निहित कुछ नई चुनौतियां भी चिन्हित की जा सकती हैं। उदाहरण के लिए यह अच्छी बात है कि इन दो सौ करोड़ डोजों में से इकहत्तर फीसदी ग्रामीण क्षेत्रों में दी गई हैं और इक्यावन दशमलव एक फीसदी डोज महिलाओं को मिली हैं। चिंताजनक पहलू यह है कि बाद के दिनों में टीकाकरण की गति मंद पड़ी है। सोलह जनवरी दो हज़ार इक्कीस को पड़ी पहली डोज से शुरू हुई इस मुहिम के पाँच सौ सैंतालीस दिनों में अगर पचास पचास लाख टीकों के चार फेज देखें तो आखिरी पचास लाख टीके पड़ने में एक सौ इक्यानवे दिन लगे, जबकि इससे पहले अठहत्तर दिन में पचास लाख डोज पूरी की जा चुकी है। इस मंथर गति का ही एक संकेत यह भी है कि प्रिकॉशन डोज लेने वालों की संख्या बहुत कम है। बहरहाल व्यापक टीकाकरण के फायदे कोरोना संक्रमण की संख्या और इसकी तीव्रता दोनों ही स्तरों पर देखे जा सकते हैं। सतर्कता जारी रखने और टीकाकरण की गति यथासंभव तेज बनाए रखने की जरूरत से अभी भी इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन यह एक तथ्य है कि आज की तारीख में देश के सामने कोरोना किसी बहुत बड़े खतरे के रूप में मौजूद नहीं है। यही वह बिंदु है जहां दुनिया के सामने कोरोना की चुनौती से निपटने के दो बिल्कुल अलग तरीके उभरते हैं।
एक उदाहरण भारत का है, जिसने पहले लॉकडाउन के सबक के बाद अत्यधिक कड़ी पाबंदियां से बचते हुए लोकतांत्रिक ढंग से और आम लोगों को विश्वास में लेकर महामारी को काबू में किया। दूसरा उदाहरण चीन का है, जो आज भी जीरो टॉलरेंस की सख्त नीति पर चलते हुए तमाम बड़े शहरों और औद्योगिक केंद्रों में लॉकडाउन संबंधी पाबंदियां लागू किए हुए है। नतीजा यह कि वहां अप्रैल-जून तिमाही में अर्थव्यवस्था महज जीरो दशमलव चार फीसदी की दर से बढ़ी है। दुनिया का सबसे बड़ा ट्रेडर और मुख्य उत्पादक देश होने के कारण चीन की यह सुस्ती पूरी दुनिया की सप्लाई चेन को प्रभावित कर रही है। यानी कोविड को लेकर कथित जीरो टॉलरेंस की चीनी नीति उसे कोविड से मुक्ति तो नहीं ही दिला पा रही, वहां नागरिकों की जान संकट में अलग डाले हुए है। इसके साथ ही यह महामारी के साइड इफेक्ट से उबरती दुनिया की मुश्किल भी बढ़ा रही है। इसमें शक नहीं कि कोविड नीति चीन का आंतरिक मामला है और इसमें कोई भी संशोधन वह अपनी मर्जी से ही करेगा, लेकिन उससे उपयुक्त सबक लेने का काम तो हम कर ही सकते हैं। भारत और अमेरिका के रिश्तों में कांटा बने CAATSA countering American adversaries through sanction act को अब भारत के संदर्भ में बेअसर करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इससे देश के सामरिक हलकों में राहत महसूस की जा रही है। भारत के लिए इस कानून को बेअसर करने का प्रस्ताव अमेरिकी जनप्रतिनिधि सभा के सदस्य रो खन्ना ने पंद्रह जुलाई को पेश किया। अभी इसका अमेरिकी सीनेट से पारित होना बाकी है। सीनेट के पास होने के बाद इस पर अमेरिकी राष्ट्रपति की मुहर लगेगी और फिर भारत के लिए काटसा कानून का खतरा समाप्त हो जाएगा। काटसा कानून 2017 में बना था। तब कहा गया था कि इसका निशाना रूस है। 2014 में।
यूक्रेन का क्राइमिया इलाका हथिया लेने के कारण रूस को दंडित करने के मकसद से अमेरिका ने काटसा कानून पारित किया। इस कानून में प्रावधान है कि रूस से जो देश सैनिक साजो-सामान खरीदेंगे, अमेरिका उन पर प्रतिबंध लगाएगा। संयोग से उन्हीं दिनों भारत और रूस के बीच एस फोर हंड्रेड मिसाइलों का पाँच दशमलव चार अरब डॉलर का सौदा हुआ। दो हज़ार अठारह में डोनाल्ड ट्रंप सरकार ने धमकी दी थी कि अगर भारत ने एस फोर हंड्रेड मिसाइल सौदे पर अमल किया तो उसे प्रतिबंधों का सामना करना होगा। और बात सिर्फ एस फोर हंड्रेड सौदे का ही नहीं थी। अमेरिका काटसा के बहाने एक तीर से दो निशाने साधना चाहता था। पहली, भारत रूस से रक्षा समझौते खत्म कर ले। मकसद था रूस के रक्षा उद्योग को तबाह करना। दूसरी, अमेरिका उम्मीद कर रहा था कि रूस से समझौता टूटने पर भारत उससे और अधिक हथियार खरीदेगा। पिछले दो दशकों में भारत ने अमेरिका से बीस अरब डॉलर के सैनिक साजो-सामान खरीदे भी हैं। लेकिन भारत के लिए रूस के साथ रक्षा संबंध को खत्म करना मुमकिन नहीं था। इससे भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा पर आंच आती। असल में भारत के पास आज भी दो तिहाई हथियार रूसी मूल के हैं। इसलिए अचानक रूस से हथियार और रक्षा उपकरणों की खरीद रोकने पर भारत की मुश्किल बढ़ जाती। भारत की तीनों सेनाएं रूसी हथियारों पर आश्रित हैं। भारतीय वायु सेना का तीन चौथाई बेड़ा रूसी मूल का है। भारतीय नौसेना भी रूसी मूल के युद्धपोतों पर काफी हद तक निर्भर है। नौसेना का विमानवाहक पोत रूसी है तो भारत की परमाणु पनडुब्बी विकास योजना में रूसी परमाणु विशेषज्ञों का योगदान है। अमेरिका से भारत अपनी यह परेशानी बता चुका था। इसके बावजूद उसने काटसा के तहत प्रतिबंधों की धमकी दी तो इससे भारत को हैरानी हुई। अमेरिका की शर्तों पर भारत उससे दोस्ती करने को तैयार न हुआ, न ही उसने रूस से नाता तोड़ने की बात मानी। भारत को इस मामले में कहना पड़ा कि काटसा अमेरिका का घरेलू कानून है, जिसे वह नहीं मानता।
भारत ने आखिरकार रूस से न केवल एस फोर हंड्रेड सौदा संपन्न किया, बल्कि कई अन्य रक्षा सौदे भी किए। इस बीच अमेरिका की ओर से भारत को बदस्तूर धमकियां दी जाती रहीं। पिछले अप्रैल में अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकेन ने फिर से काटसा का डर भारत को दिखाया। उन्होंने तब कहा कि भारत पर इस कानून को लागू करने का फैसला अभी नहीं लिया गया है। वह इशारों इशारों में कह रहे थे कि अमेरिका के पास इस कानून के इस्तेमाल का विकल्प खुला है। इधर भारत भी इन बातों की परवाह किए बगैर रूस से फोर हंड्रेड मिसाइल सौदे का खेप हासिल करता रहा। स्टॉप।